जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज हम आपके सामने थ्री टाइप्स के स्टॉक्स को डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें पहला टाइप का जो स्टॉक्स होगा वो हम उसको बॉटम फिशिंग बोलेंगे। एक ऐसा स्टॉक्स जो बहुत ही लोअर लेवल पे दिखाई दे रहा है, जहां से उसके नीचे जाने के चांसेस बहुत कम है, वो यहां से ऊपर जाते हुए देखने को मिल सकता है। दूसरा जो टाइप्स का स्टॉक्स है उसको हम लोग बोलेंगे एसआईपी स्टॉक्स, यानी एक ऐसा स्टॉक्स जो पिछले दो से तीन साल के अंदर अंदर सेम रेंज में घूमता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसको हम लोग टारगेट रखेंगे कि सिक्स मंथ में हम एक अच्छा खासा पोर्टफोलियो अपना बना ले, स्टॉक्स की क्वांटिटी हमारे पास थोड़ी अच्छी हो जाए, जिसका हमको बेनिफिट फ्यूचर में अच्छे तरीके से मिल पाए। और तीसरा जो टाइप्स हम लोग रखे हैं वो है माइक्रो कैप, एक ऐसा स्टॉक्स जो बहुत ही छोटे मार्केट कैप के स्टॉक्स हैं। तो इस टाइप्स के जो स्टॉक्स होते हैं बहुत रिस्की होते हैं। देखिए, स्टॉक मार्केट रिस्क भरा होता ही है, अगर हम उसको सही तरीके से नहीं मैनेज करें, अपने एजुकेशन का यूज़ नहीं करें, तो यहाँ रिस्क बहुत ज़्यादा ही होता है माइक्रो कैप में। तो माइक्रो कैप जो स्टॉक्स है इसको आप अपने हिसाब से देखेंगे, उसको समझेंगे। देखिए, स्टॉक्स मार्केट में जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो मेरा पर्पज ऐसा नहीं कि आप इस स्टॉक्स को देखिए और यहाँ से बाई कर लीजिए, नहीं, मेरा पर्पज है कि आप स्टॉक्स पढ़िए। जैसे मैं स्टॉक्स को समझता हूँ, स्क्रीनर पे, ट्रेडिंग व्यू पे और इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे जाके पढ़ता हूँ, उसको समझता हूँ, उसके टेक्निकल कंडीशंस को समझता हूँ, बिजनेस को समझता हूँ, उनके कॉन कॉल्स को पढ़ता हूँ, जो उनके नोट्स हैं उनको पढ़ता हूँ, उनके जो मंथली या जो ईयरली आप बोल सकते हैं, जो उनके एनुअल रिपोर्ट्स होते हैं उसको मैं पढ़ता हूँ। तो अगर ये सारी चीज़ें आप भी करेंगे तब जाके आप किसी भी स्टॉक्स को एक लॉन्ग टर्म तक बाई रख पाएंगे। देखिए, स्टॉक्स में हम बाई तो कर लेंगे, लेकिन उसको लॉन्ग टर्म तक होल्ड कब कर पाएंगे? जब उसमें कन्वेंशन हो, जब हम ये समझ पाए कि वो स्टॉक्स या वो कंपनी लॉन्ग टर्म तक अच्छा कर पाएगी, तभी हम उसको लंबे टाइम तक अपने पोर्टफोलियो में रख पाएंगे। वरना 25% 30% का प्रॉफिट लेकर हम वहां से क्या करेंगे, निकल जाएंगे। 100% मान लीजिए प्रॉफिट लेकर निकल जाएंगे, लेकिन स्टॉक मार्केट में 50% 60% के प्रॉफिट से कोई फायदा नहीं है जब तक आप ten x, twenty x, thirty x का रिटर्न जनरेट ना कर पाए। तो सबसे पहले जो स्टॉक्स हम आपके सामने रखने वाले हैं, यहाँ पे हम आ जाते हैं एक ऐसा स्टॉक जो बॉटम फिशिंग है। तो जल्दी जल्दी हम सारे स्टॉक्स को देख लेते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक्स है पेज इंडस्ट्री। अब ये दो टाइप के स्टॉक्स, एक तो पेज इंडस्ट्री और दूसरा लक्स इंडस्ट्री। ये दोनों स्टॉक्स को अगर आप यहाँ पे, यहाँ पे मैं वीकली चार्ट लगा देता हूं आपके सामने, और वीकली चार्ट के थ्रू हम यहाँ पे देखें और समझने की कोशिश करें स्टॉक्स को, तो हमें साफ-साफ समझ में आएगा कि ये सारे स्टॉक्स जो अभी हमारे सामने दिखाई दे रहे हैं वो एकदम बॉटम पे दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो लक्स इंडस्ट्री हो गया, चाहे वो पेज इंडस्ट्री हो गया। यहाँ पे हम पेज इंडस्ट्री की बात करें तो यहाँ पे मैं यहाँ पे मंथली चार्ट लगा देता हूँ, यहाँ पे वीकली चार्ट। अब जरा इस चीज़ को जरा आप गौर करिए, ये स्टॉक्स हाई बनाया हुआ है 54,000 का, वहां से ये नीचे गिरा, यहाँ से ये नीचे गिरा और ये इसी रेंज पे बार-बार सपोर्ट ले रहा है, one time, two times, three times तक सपोर्ट ये ले रहा है और यहीं से ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से अगर इस स्टॉक्स को यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी लेकिन आपको यहाँ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो ये जो रेंज है, आप अगर आप इस रेंज को देखिए यहाँ से यहाँ तक 43,000 तक का, तो अगर हम इस रेंज में अगर स्टॉक्स को हम बाई करें, देखिए यहाँ पे बाई और होल्ड का मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप बाई ही करिए, मैं अपनी बात बता रहा हूं। आप किसी भी स्टॉक्स को बाई या सेल करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर बात करिएगा, क्योंकि मैं सेबी के द्वारा मेरे को कोई ऐसा अथॉरिटी नहीं मिली है कि मैं आपको बाई और होल्ड के बारे में बता सकूं कि नहीं इस स्टॉक्स को बाई कर लेना ही चाहिए, ऐसा मैं नहीं कह सकता हूं। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अगर हम इस स्टॉक्स के फंडामेंटल को समझें, पेज इंडस्ट्री जो जॉकी का ब्रांड है उसको अगर हम समझें, उनके बिजनेस को समझें, तो ये स्टॉक्स यहां से ऊपर जाता ही रहेगा। अगर ये स्टॉक्स इस रेंज में देखने को मिल रहा है, अगर आप टाइमिंग देखेंगे तो लगभग 21 से लेकर 23 तक पिछले दो साल में स्टॉक्स ने कोई रिटर्न जनरेट करके नहीं दिया है। साथ ही साथ ये स्टॉक्स अपने टॉप से देखा जाए तो 30% के डिस्काउंट्स पे देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ एक और चीज मैं आपको बता दूं, ये एक सपोर्टिव रेंज पे भी देखने को मिल रहा है, one times, two times, three times, बार बार इस रेंज पे सपोर्ट कर रहा है। तो अगर हम इस रेंज से इस रेंज के बीच में अगर ये स्टॉक्स छह महीने साल भर भी इस रेंज में गुजारता है और उस टाइम तक स्टॉक्स को अगर हम अच्छी क्वांटिटी में बाई कर लेते हैं, क्योंकि बहुत महंगा स्टॉक्स है तो रिटेलर के बहुत मुश्किल है कि कोई रिटेलर इसको बाई करेगा, लेकिन अगर हम इसको अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं तो ये हम आराम से आने वाले एक साल तक इस रिटर्न को पा सकते हैं। और वो अगर हम रिटर्न की बात करें तो लगभग आपको 40% 50% का रिटर्न मिलता है एक साल में। और अगर लॉन्ग टर्म तक भी होल्ड करना चाहें तो यहाँ पे ईयरली जरा चार्ट में आपको दिखाना चाह रहा हूँ। देखिए लॉन्ग टर्म में भी ये स्टॉक्स ने बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। अगर इसका आप ये ग्राफ देखेंगे तो एकदम कंसिस्टेंट ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा है। बीच-बीच में गिरावट आती रहती है, लेकिन वो गिरावट एक अपॉर्चुनिटी की तरह होती है। अगर हम उसको अपॉर्चुनिटी की तरह लें तो वो फिर हमें एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिल सकता है। जैसे अभी आप देखिए यहाँ पे जो गिरावट था, इस गिरावट के बाद स्टॉक्स ने कितना रिटर्न दिया, लगभग 232% का। एक बार देखिए यहाँ पे गिरावट था, इस गिरावट के बाद स्टॉक्स ने लगभग 252% का रिटर्न दिया है। और गिरावट कितने परसेंट का था ये भी देख लीजिए, तो ये गिरावट लगभग 46% का था, ये गिरावट लगभग 50% का गिरा करीब करीब था, और ये भी गिरावट अगर आप देखेंगे तो लगभग 40% के करीब था। तो 40% की गिरावट तो हो चुकी है। अब ये स्टॉक धीरे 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 ऊपर ही जाएगा और आने वाले, अब अगर इस टाइम देखेंगे तो लगभग तीन साल में दो सौ बावन परसेंट का रिटर्न। यहाँ पे अगर आप इस रिटर्न को जनरेट करते हुए देखना चाहते हैं यहाँ पे, तो आप देखिए लगभग तीन साल में 232% का रिटर्न। तो अगर आप तीन साल का टाइम पीरियड देंगे तो आराम से ये स्टॉक्स 250 परसेंट से ऊपर का रिटर्न दे सकता है। ठीक, तो नेक्स्ट जो स्टॉक्स हम रखने वाले हैं सेकंड, वो है एसबीआई कार्ड। अगर हम एसबीआई कार्ड के बिजनेस को देखें तो आपको भी पता है कि कार्ड बिजनेस लगातार ग्रो हो रहा है। ऐसा तो नहीं है कि कार्ड बिजनेस ग्रो नहीं हो रहा है। और एसबीआई और एचडीएफसी बैंक के जो कार्ड्स हैं वही मैक्सिमम कार्ड्स यूज होते हैं। आज की जो जनरेशन है वो बहुत खर्चीली हो चुकी है, तो वो अगर उसके पास पैसे भी नहीं होते हैं तो लोग क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं। क्रेडिट कार्ड के थ्रू कोई भी चीज़ें बाई कर लेते हैं और क्या होता है मंथली में पे कर देते हैं। तो जो बाई करने के तरीके हैं, जो आज की यंग जनरेशन है वो इसको बहुत अच्छे से यूज कर रही है। और क्या होता है, इसी तरीके से कंपनी अपने उस पैसे को जनरेट करती है। तो अगर इनका बिजनेस लगातार बढ़ता जाएगा, जो कि फंडामेंटल आप अगर इसको नोटिस करेंगे तो दिखेगा भी, जैसे मैं आपको दिखा भी सकता हूं, एसबीआई कार्ड अगर आप यहाँ पे स्क्रीनर पे सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको निकल के आ जाएगा। और जब से ये कंपनी लिस्ट हुई है, अगर हम देखें तो 724 के आसपास 2000 मार्च 2020 में ये लिस्ट हुई थी और नीचे गिरावट होकर 400-500 के आसपास पहुंच गई थी, जो कोविड में गिरावट आया था। तो 724 के आसपास लिस्ट हुई थी, आज भी लगभग उसी रेंज में ये स्टॉक्स देखने को मिल रहा है। तो तीन साल का टाइम पीरियड बीत चुका है और तीन साल में स्टॉक्स ने कोई भी रिटर्न जनरेट करके नहीं दिया है। लेकिन अगर हम तीन साल के बिजनेस को देखें, अगर हम यहाँ 20 से 23 के बिजनेस को देखें तो 9000 करोड़ की कंपनी रेवेन्यू जनरेट करती थी और कंपनी 1245 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करती थी। लेकिन अगर हम आज के टाइम पे कंपेयर करें तो 9000 करोड़ का जो रेवेन्यू था वो बढ़ के पंद्रह हजार दो सौ अड़सठ करोड़ हो चुका है। यानी रेवेन्यू लगभग 80% की ग्रोथ दिखा रही है रेवेन्यू में। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 1200 से लगभग 2400, लगभग 98% का ग्रोथ दिखा रहा है इसके नेट प्रॉफिट में। नेक्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट आएगा तो आप देखेंगे ये आराम से डबल होते हुए देखने को मिलेगा। यानी अगर नेट प्रॉफिट रेवेन्यू डबल हो गया, 100% का ग्रो हो गया, लेकिन स्टॉक प्राइस में भी वो ग्रोथ देखने को नहीं मिल रहा। अगर हम यहाँ पे पी रेशियो की बात करें तो एक टाइम पे इसका पी जो चल रहा था वो 118, 119, यानी 100 से एबव का पी चल रहा था। लेकिन अगर हम पी देखें तो बहुत ही लोवेस्ट लेवल पे 30 के आसपास इसका पी चल रहा है। तो मेरे हिसाब से बहुत ही बेहतरीन टाइम है इस स्टॉक्स को अपनी पोर्टफोलियो में जगह देने के लिए। लेकिन किसी भी स्टॉक्स को मैं बार-बार बोल रहा हूं कि बाई या सेल आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करके ही करेंगे। तीसरा जो स्टॉक्स मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं वो है आवास फाइनेंशियल। अगर हम आवास फाइनेंशियल्स को यहाँ पे देखें तो आवास फाइनेंशियल का जो स्टॉक्स है वो लगभग आप यहाँ पे देखिए तो जुलाई 18-19 के जो टाइम पीरियड था, 19 से लेकर यहाँ जो अभी टाइम पीरियड चल रहा है लगभग 4 साल के रेंज में दिखाई दे रहा है। और अगर हम गिरावट की बात करें तो गिरावट भी अगर आप यहाँ से देखेंगे अपर लेवल से तो लगभग 50% से ऊपर की गिरावट है। अब स्टॉक्स 50% अपने टॉप से गिरा हुआ है। पिछले 4 साल से स्टॉक्स ने कोई रिटर्न जनरेट करके नहीं दिया है। तो क्या ये स्टॉक्स फंडामेंटली भी आ, ऐसा ग्रो नहीं कर रहा है क्या? तो अगर हम यहाँ पे आवाज फाइनेंशियल सर्च करें और हम इसको देखें तो लगभग 26 का पीई है। पी रेशियो भी देखें तो लॉन्ग टर्म तक इसका पी 19 से लेकर 60-70 के आसपास इसका पी चलता था, लेकिन अभी जो पी आप देखें तो कितना चल रहा है, 30 से भी नीचे चल रहा है, 25 26 का पी चल रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि 60 के पी जो कि आज 30 से भी नीचे पी चला गया है, तो कितना सस्ते वैल्यूएशन पे दिखाई दे रहा है। अगर हम बिजनेस की बात करें, 19 से अगर हम इस कंपनी का बिजनेस कंपेयर करें 18-19 के टाइम पे, तो 18-19 के टाइम पे कंपनी का रेवेन्यू अगर हम यहाँ पे देखें तो चार सौ चौरानवे करोड़ से लेके 710 करोड़, यानी आप इसको ऑन एवरेज 600 करोड़ मान सकते हैं। आप 700 करोड़ ही मानिए कि 19 में 710 करोड़ की रेवेन्यू थी, रिस्पेक्ट में नेट प्रॉफिट 176 करोड़ का था, तो 700 करोड़ की रेवेन्यू बढ़ के लगभग आप समझिए डबल से भी ज्यादा हो गई है, ट्रिपल के आसपास होने वाली है, 1824 करोड़ के आसपास पहुंच गई रेवेन्यू। 150 करोड़ का जो नेट प्रॉफिट था वो बढ़ के 465 करोड़ का नेट प्रॉफिट हो गया। तो आप देखिए रेवेन्यू मैक्सिमम है, नेट प्रॉफिट भी आपको मैक्सिमम देखने को मिल रहा है, लेकिन स्टॉक्स का जो प्राइस है वो 50% डिस्काउंट पे देखने को मिल रहा है। यही सही तरीका होता है स्टॉक्स को बाई करने का। आप सभी लोग स्टॉक्स को बाई कब करते हैं? जब वो लाइफ टाइम हाई को ब्रेक करता है और ऊपर जाता है। तो मेरे हिसाब से वो तरीका स्टॉक्स को बाई करने का नहीं होना चाहिए। स्टॉक्स को हम कब खरीदें? जब फंडामेंटल वो बहुत अच्छा ग्रो करे, लेकिन टेक्निकल कंडीशंस पे वो हमको अपने लाइफ टाइम हाई से काफी नीचे देखने को मिले। अच्छा, एक चीज और मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा, अगर इस स्टॉक्स को और हम थोड़ा, अ, समझने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे एक चीज निकल के आएगी। देखिए स्टॉक्स, अगर आप डाउ थ्योरी का नाम सुने होंगे तो आप जानते होंगे कि यहाँ पे देखिए जो गिरावट थी, ये गिरावट, फिर ऐसा, फिर गिरावट, फिर ऐसे चल रहा था, लेकिन अब इस रेंज को वो उसने टच नहीं किया, उसके बाद ऊपर गया, गिरावट इसको ब्रेक नहीं किया है। तो इसका मतलब है कि जो इसमें लोअर नीचे जाने की रेंज थी वो खत्म हो चुकी है। अब ये स्टॉक्स क्या करेगा, अभी बाहर ऊपर गया, फिर थोड़ी सी गिरावट हुई, इस रेंज में क्या हो रहा है, बाई हो रहा है, फिर ये स्टॉक्स इस रेंज को ब्रेक करेगा, जो 1800 का रेंज है इसको स्टॉक्स ब्रेक करेगा, लगभग 2000 के आसपास जाएगा, फिर घट के यहां तक आएगा, फिर स्टॉक्स ऐसे। देखिए स्टॉक मार्केट में कोई भी शेयर हो, चाहे वो निफ्टी ही कह लीजिए, वो कभी भी एक तरफा नहीं भागता, ऐसे नहीं जाता स्टॉक्स, और गिरता भी ऐसे नहीं है। गिरावट भी देखिए आप ऐसे टाइप की होगी और बढ़त भी इसी टाइप से स्टॉक्स ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से आवाज फाइनेंशियल्स प्रेजेंट टाइम में बॉटिंग, बॉटम फिशिंग करने वाला स्टॉक्स है। नेक्स्ट जो हम बात करते हैं वो है क्लीन साइंस। अगर हम क्लीन साइंस को देखें तो पिछले कुछ दिनों में अगर हम यहाँ पर टाइम पीरियड देख लें तो लगभग दो महीने में कंपनी ने 20 से 21 परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दे दिया है। और यहाँ पे अगर हम इस स्टॉक्स को देखें तो ये स्टॉक्स भी अपना जो लोअर लेवल था, जो ये लेवल था, ये लेवल था, अब इससे देखिए ऊपर गया, नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, इस रेंज को ब्रेक नहीं कर रहा है। यानी ये स्टॉक्स भी डाउ थ्योरी के हिसाब से अब ये स्टॉक्स ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगा और इस रेंज को भी ब्रेक कर दिया, 1500 का जो रेंज था उसको भी ब्रेक कर दिया। तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक्स लॉन्ग टर्म में अपने लाइफ टाइम हाई को बिल्कुल टच करेगा आने वाले एक साल दो साल के अंदर अंदर। और अगर ये साल भर भी अपने लाइफ टाइम हाई को टच करता है, दो साल में भी लाइफ टाइम हाई को टच करता है, तो भी आप 74% का गेन देखने को मिलेगा, जो कि खराब नहीं है। ये चीज समझिएगा। नेक्स्ट वही है लक्स इंडस्ट्री। सेम जो हाल पेज इंडस्ट्री का है वही लक्स इंडस्ट्री का भी है। ये स्टॉक्स जो अपना लोअर लेवल था वहां से फिर अब ये ऊपर की तरफ गया, फिर गिरावट आई। अब जो देखिए तो ये गिरावट इस रेंज को ब्रेक नहीं की है, इसका मतलब फिर ऊपर की तरफ फिर नीचे। अब देखिए ये स्टॉक्स इस रेंज को ब्रेक नहीं कर रहा है, अब यहां से ये फिर से ऊपर की तरफ जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो मेरे हिसाब से पेज इंडस्ट्री और लक्स इंडस्ट्री एक ऐसे स्टॉक्स हैं जो बॉटम फिशिंग वाले स्टॉक्स हैं। नेक्स्ट जो स्टॉक्स हम बात करते हैं वो है सिटी यूनियन बैंक। अब सिटी यूनियन बैंक के बारे में मैं क्यों बात कर रहा हूं, जरा इस चीज को समझिएगा थोड़ा। इस स्टॉक्स पे हम आते हैं सिटी यूनियन बैंक। अब इस कंपनी का स्टॉक पी देखिए कितना है, 12 का है। बुक वैल्यू कितनी है, 101 का है। करंट प्राइस कितना है, 153 का। ये स्टॉक्स अगर आप पिछले तीन साल में देखें तो क्या किसी ने कुछ रिटर्न जनरेट करके दिया है? बिल्कुल नहीं। एक सौ चौरासी, एक की पचासी के रेट पे चल रहा था, आज जो रेट है वो 149, 150 के आसपास है। अगर हम पांच साल में देखें तो क्या इसने कोई रिटर्न जनरेट किया? पांच साल पहले दो सौ चौवालीस तिरालीस पे था, आज यानी सिटी यूनियन बैंक पिछले पांच साल से कोई रिटर्न जनरेट करके नहीं दिया है। लेकिन यहां पे हम यहां नोटिस करें, लेकिन अगर इसके मैक्सिमम चार्ट देखें, अगर हम यहां पे मैक्स चार्ट देखें तो आपको ये चीज समझ में आएगा कि इस स्टॉक्स ने अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करके अपने इन्वेस्टर्स को दिया है। ये जो गिरावट का टाइम पीरियड था, जब सारे बैंक गिरना स्टार्ट हुए तो इसने भी गिरना स्टार्ट किया 2020 के आसपास, जो कोविड वाली गिरावट थी, लेकिन वो इसको ब्रेक नहीं किया। तो मेरे हिसाब से सिटी यूनियन बैंक भी जिस रेंज में है यहां से 100% आराम से गेन दे सकता है। अब आपके समझ में आ रहा होगा कि ये तो पीएसयू बैंक है, पीएसयू बैंक में कहां से रिटर्न मिल सकता है। देखिए ये पीएसयू बैंक नहीं है, ये एक प्राइवेट सेक्टर बैंक है। अगर हम यहाँ पे इसके एफआईज और डीआईज देखें तो देखिए एफआईज की होल्डिंग है तेईस परसेंट की, डीआईज की होल्डिंग है तैंतीस परसेंट की और पब्लिक की होल्डिंग फोर्टी थ्री परसेंट है। यानी ये एफआईज और डीआईज की होल्डिंग है, पीएसयू बैंक नहीं है, ये चीज समझिएगा। तो मेरे हिसाब से सिटी यूनियन बैंक भी एक अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करके इस समय दे सकता है। नेक्स्ट जो स्टॉक्स की बात कर रहे हैं हम वो है इंडिगो पेंट। इंडिगो पेंट जो लोअर लेवल बना था मार्च 23 में हज़ार के नौ सौ निन्यानवे अट्ठानवे के आसपास, वहाँ से ये स्टॉक्स ऊपर की तरफ एक रैली दिखाया और फिर से इस रेंज में वो फंस गया है, फिर से इस रेंज में चल रहा है। तो मेरे हिसाब से इंडिगो पेंट जो है ये एक लॉन्ग टर्म जर्नी के लिए रखना चाहिए। जैसे कभी आज से 20 साल 25 साल पहले लोग एशियन पेंट का पोर्टफोलियो बनाए थे, बर्जर पेंट का पोर्टफोलियो बनाए थे और आज भी वो स्टॉक्स अच्छा खासा कंसिस्टेंट कंपाउंडर बन के रह रहा है। तो मेरे हिसाब से फ्यूचर में इंडिगो पेंट भी उसी कैटेगरी में जाके ठहरेगा। अगर हम यहाँ से देखें तो अगर ये अपने लाइफ टाइम हाई को दो साल में भी टच करता है तो आप 125% का रिटर्न जनरेट करेंगे। तीन साल में भी करेगा तो भी आप 40% के आसपास सीएजीआर रिटर्न जनरेट करेंगे, जो कहीं से भी खराब नहीं होता है। ये चीज़ हमें समझने वाली चीज़ समझनी चाहिए। नेक्स्ट हम बात करें तो यहाँ पे नेक्स्ट जो स्टॉक्स है इसको हम सेकंड वीडियो में कर लेंगे, क्योंकि अभी 16-17 मिनट का वीडियो हो चुका है, तो उसको हम सेकंड पार्ट में कर लेंगे। इसको हम पार्ट वन के नाम से पब्लिश कर देते हैं और सेकंड पार्ट में हम एसआईपी स्टॉक्स और कुछ माइक्रो कैप स्टॉक्स देखने वाले हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you, thank you so much.